श्री राम लला आयोध्या के भव्य मंदिर में विराज चुके हैं ये आयोध्या में राम जन्म भूमी कैंपस है जिसके आठ एकड में राम मंदिर का परकोटा है इसी के भीधर करीब तीन एकड में मुख्य मंदिर बन रहा है ये है नागर शैली में बना श्री राम लला मंदर इसके शिखर की उचाई 161 फीट है मंदिर तीन मंजिला है हर मंजिल की उचाई 20 फीट है जिस चब उत्रे पर मुख्य मंदिर बन रहा है उसकी लंबाई 380 फीट और चौड़ाई 250 फीट है ये मंदिर का परकोटा है इसमें छै मंदिर और भी है गनेश, सूरित, शिवप, भगवती, पनुमान और अनपूर्णा परकोटिस से होती हुए मुख्य मंदिर परिसर में प्रविश के चार रास्ते हैं आईए हम मंदिर परिसर में चलते हैं ये मंदिर का मुख्य द्वार है, हम पूर्व दिशा से प्रविश्ट कर रही है बोलिए जैसिया राम और घंटा बजाईए सामने श्री राम लला का मुख्य मंदिर दिख रहा है इससे पहले पूरे मंदिर परिसर को देख लेते हैं ये परकोटे का गली आ रहा है लला का परिक्रमा पथ भी है अब मुख्य मंदिर में चलते हैं हम मंदिर पहुच चुके हैं सीद्वार पर यहां से सीधा देखिए आपको गर्ब ग्रे के बाहर की जलक दिख रही होगी इस मंदिर के सब इस थम्ब और आकरतियां राजस्थान से लाए गुलाबी पत्थर के बने हैं आगे बढ़ते हैं सीध्वार से आगे पांच मंदप हैं सबसे पहले दित्य मंदप यह भजन किर्दन के लिए बनाया गया है इसके आगे रंग मंदप से होती हुए आप गुड मंदप में पहुचेंगे गुड मंदप की बाई और कीर्दन मंदप बनाया गया है गुड मंदप से दाई और देखिए यह प्रातना मंदप है आप गुड मंदप तक ही जा सकते हैं सामने गर्बग्रह दिख रहा है लीजिए गर्बग्रह के कपाट खुल गये साक्षात रामलला विराजमान है दर्शन की जीए करकंज परकंजार